Hi friends, online preparation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है आपका बाल विकास का है, पार्ट थ्री है। क्योंकि अब आपके पास टाइम रह गया है बहुत कम, तो कम टाइम के लिए हम आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आए हैं जो अभी तक एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए आइए फिर देख लेते हैं, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेते हैं अधिगम सिद्धांत से संबंधित महत्वपूर्ण जो प्रश्न है, और इसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो आपके थॉर्नडाइक, पावलोव, कोहलर, स्किनर से संबंधित हैं। तो चलिए फिर देख लेते हैं वीडियो। इसका जो PDF LINK है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और साथ में अनअकैडमी में हमें आप ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे उसका भी लिंक रहेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट्स करिएगा और साथ में शेयर जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर देख लेते हैं बाल विकास पार्ट थ्री। तो फ्रेंड्स चलिए पहला क्वेश्चन इसमें ले लेते हैं। इसके पहले के जो थर्टी वन के क्वेश्चन हैं, थर्टी वन तक के जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी दूसरे वीडियो में अपलोड है, आप उन्हें वॉच कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए इसमें पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो है कि किसी क्रिया को बार बार दोहराने से उसका संबंध दृढ़ हो जाता है, थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है, वो नियम आपको यहाँ पे बताना है। कभी कभी थॉर्नडाइक के कितने नियम हैं ये भी पूछे जाते हैं, और कभी कभी ऑप्शन में एक नियम दे देता है और उसमें से पूछ लेता है कि किसका नियम है। तो चलिए इसमें देख लेते हैं तत्परता के नियम, प्रभाव के नियम, अभ्यास के नियम। तो किसी क्रिया को बार बार दोहराना, बार बार दोहराने को क्या बोलते हैं? अभ्यास करना, प्रैक्टिस करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, यानी अभ्यास का नियम, ठीक है ना। थॉर्नडाइक के अभ्यास के नियम जो है उस पर आधारित है, किस पर? किसी क्रिया को बार बार दोहराने से उसका संबंध दृढ़ हो जाता है। चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो हमारा थॉर्नडाइक से संबंधित है। क्रिया अनुबंधन का सिद्धांत किसकी देन माना जाता है? क्रिया अनुबंधन का सिद्धांत किसकी देन माना जाता है? थॉर्नडाइक की, पावलोव की, स्किनर की, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, क्रिया अनुबंधन का जो सिद्धांत है वो किसका है? स्किनर का है, ठीक है ना। किसका है? स्किनर का है क्रिया अनुबंधन का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सीखने का जो प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत है किसके द्वारा विकसित किया गया है? सीखने का प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत, ठीक है ना, पावलोव के द्वारा, टालमैन के द्वारा, थॉर्नडाइक के द्वारा, स्किनर के द्वारा। जस्ट अभी हम देख के भी आ रहे हैं, ठीक है ना, कि प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत और एक अभ्यास का सिद्धांत, ठीक है। प्रयत्न का सिद्धांत, प्रयत्न एवं त्रुटि दोनों को एक ही बोलते हैं, प्रयत्न भी बोलते हैं या फिर त्रुटि भी बोलते हैं, या फिर अभ्यास का सिद्धांत या फिर प्रभाव का सिद्धांत। तो किसका है? थॉर्नडाइक का है, ठीक है ना। तो किसका है ये? थॉर्नडाइक के द्वारा विकसित किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक के प्रयत्न एवं त्रुटि सिद्धांत में विशेष बल नहीं दिया गया, किस पर विशेष बल नहीं दिया गया है? ठीक है, सिद्धांत में पर विशेष बल नहीं दिया गया, तो किस पर विशेष बल नहीं दिया गया है? प्रेरणा पर, अभ्यास पर, समझ पर या उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा, किस पर हो जाएगा? सी यानी समझ पर। समझ पर विशेष बल नहीं दिया गया है। प्रेरणा मोटिवेशन भी उन्होंने कहा, एक्सरसाइज के लिए भी कहा, इफेक्ट प्रभाव के लिए भी कहा, लेकिन अंडरस्टैंडिंग की बात उन्होंने नहीं कही है। तो थॉर्नडाइक के प्रयत्न एवं त्रुटि सिद्धांत में जो है विशेष बल किस पे नहीं दिया गया है? समझ पर नहीं दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना कहलाता है। जो आप सीखते हैं, ठीक है ना, और उसका उपयोग आप दूसरी परिस्थितियों में करते हैं तो वो क्या कहलाया जाएगा? अधिगम, अधिगम स्थानांतरण, परिपक्वता या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अधिगम स्थानांतरण। सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग कर रहे हैं आप, दूसरी परिस्थितियों में कर रहे हैं, तो वो अधिगम स्थानांतरण कहलाया जाएगा कि आपने जो सीखा है उसका प्रयोग दूसरे में आप कर रहे हैं तो उसका स्थानांतरण कर रहे हैं, ठीक है। क्रिया की सफलता से संतोष एवं असफलता से असंतोष होता है। थॉर्नडाइक के नियम को इंगित करता है। किस नियम की ओर इंगित करता है? क्रिया की सफलता से संतोष एवं असफलता से असंतोष होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है। जो काम आपको अच्छा लगेगा उस काम को आप बार-बार करना चाहेंगे, और जो काम आपको सुख नहीं देता है, दुख देता है, उस काम को आप नहीं करेंगे। यानी क्रिया की सफलता और संतोष और असफलता से असंतोष होता है। तो किस क्रिया को इंगित करता है? राइट आंसर आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रभाव का, ठीक है। प्रभाव के नियम को इंगित करता है। क्रिया की सफलता से संतोष एवं असफलता से अंतोष, यानी इफेक्ट डालता है वो, ठीक है ना। जब आप कुछ करते हैं आपको जो भी मिलता है वो इफेक्ट डालता है। सफलता सक्सेस मिलती है तो आप और आगे बढ़ने की इच्छा होती है, और जब असंतोष अनसक्सेसफुल आप होते हैं तो आप में हताशा आ जाती है, तो इफेक्ट का प्रभाव हो जाएगा, ठीक है ना, इफेक्ट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। थॉर्नडाइक ने अपना प्रसिद्ध प्रयोग किस पर किया था? वेरी इंपॉर्टेंट, मैं आपसे बार बार कह रही हूँ कि ये वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। थॉर्नडाइक ने अपना प्रसिद्ध प्रयोग किस पर किया था? कुत्ते पर, बिल्ली पर, चूहे पर या फिर कबूतर पर? तो देखिए थॉर्नडाइक ने अपना जो प्रसिद्ध प्रयोग है वो किस पर किया था? बिल्ली पर किया था, ठीक है ना। इस पे चार लाइनें भी मैंने बनाई है, इसको पहचानने की ट्रिक भी अच्छी बढ़िया, पिछले वीडियो में भी एक क्वेश्चन था और मैंने आपको बताया भी था, ठीक है ना। कुत्ता लब कर बैठा, बिल्ली की डाई देख, और चिंपैंजी की लार बही, चूहे की स्किन देख। तो इस तरह से आप इसको देख सकते हो, इस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। प्रशिक्षण स्थानांतरण यानी जो ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग है, क्या है वो? पर्यावरण से सीखना, नवीन कार्य सीखना, या फिर एक परिस्थिति से प्राप्त प्रशिक्षण का दूसरी परिस्थिति के सीखने में उपयोग, या विभिन्न प्रशिक्षकों से भिन्न भिन्न कौशल सीखना। प्रशिक्षण स्थानांतरण क्या कहलाता है?
तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सी, एक परिस्थिति से प्राप्त प्रशिक्षण का दूसरी परिस्थिति के सीखने में उपयोग ही प्रशिक्षण स्थानांतरण कहलाता है कि जब आप एक से सीखते हैं दूसरे में उसका उपयोग करें। दूसरे के कार्य या व्यवहार को देखकर उसी तरह कार्य करना क्या है? दूसरे कार्य या व्यवहार को देखकर उसी तरह का कार्य करना क्या कहलाता है? प्रेरणा, मूल प्रवृत्ति, अनुकरण या अनुबंधन। वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत ईजी इसका आंसर है। तो देखिए दूसरे के कार्य को देखकर उसी तरह का व्यवहार करना क्या कहलाएगा? अनुकरण कहलाएगा, कॉपी करना, ठीक है ना, उसी की तरह करना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी कार्य को सीखने में पुरस्कार मिलने का क्या प्रभाव पड़ता है? किसी कार्य को सीखने में, कोई कार्य आप सीखते हैं फिर आपको उसके बदले में पुरस्कार दिया जाता है तो उसका क्या इफेक्ट पड़ता है? प्राणी उस कार्य को देर से सीखता है या फिर प्राणी उस कार्य को जल्दी सीख लेता है, या पुरस्कार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, या उपयुक्त सभी। ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर इसका हो जाएगा बी, प्राणी उस कार्य को जल्दी सीख लेता है। क्या क्या मिलने पे? पुरस्कार मिलने पे, ठीक है ना। अगर हमें पता रहे कि हम ये चीज़ सीख लेंगे और इसमें हमें प्राइज़ मिलने वाली है, इतने या तो कोई मेडल मिलने वाला है, इतने मनी मिलने वाली है, तो उस काम को उत्सुकता सी रहती कि नहीं मुझे इसको ख़त्म करना है क्योंकि मुझे वो प्राइज़ मिलेगी, तो पुरस्कार हो जाता है। प्रेरणा के लक्ष्य को लेकर प्रेरणाजन्य कार्य में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं पाई जाती हैं? प्रेरणा के लक्ष्य को लेकर प्रेरणाजन्य कार्य में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं पाई जाती हैं? परिवर्तनशीलता, लक्ष्य प्राप्त करने की बेचैनी, लक्ष्य प्राप्त से शांति या उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका डी, उपरोक्त सभी। यानी प्रेरणा के लक्ष्य को लेकर जब प्रेरणाजन कार्य करते हैं तो उसमें परिवर्तनशीलता, परिवर्तन भी है, परिवर्तन भी होता है, लक्ष्य प्राप्त की बेचैनी भी होती है और लक्ष्य प्राप्ति से शांति भी मिलती है कि हमें जो काम करना था, जो मेरा एम था वो सक्सेस हुआ, मैं उस एम को पा चुका हूँ। आधुनिक शैक्षिक दृष्टिकोण से अधिगम अनुभवों की सफलता निर्भर करती है। आधुनिक शैक्षिक दृष्टिकोण से जो अधिगम अनुभव है उनकी सफलता किस पर निर्भर करती है? सीखने वाले छात्र की तत्परता पर, शिक्षक के व्यक्तित्व पर, सीखने वाले की प्रेरणाओं पर या सीखने की परिस्थिति तथा वातावरण पर। इसका राइट आंसर क्या होगा? आपने सेलेक्ट कर लिया होगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीखने वाले छात्र की तत्परता पर, ठीक है ना। अधिगम अनुभवों की सफलता निर्भर करती है। भाई कोई छात्र तभी सीखेगा जब उस पे उत्सुकता अंदर से है, कार्य करने की लगन होगी, मेहनत होगी, वो व्याकुल बेचैन सा होगा कि नहीं मुझे ये सीखना है, और वो सफलता उसमें प्राप्त भी कर लेगा। अभिक्रमित अनुदेशन का जन्म माना जाता है। अभिक्रमित अनुदेशन का जन्म माना जाता है ऑपरेंट कंडीशन से या फिर क्लासिकल कंडीशनिंग से, उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम से या फिर A and B sorry B and C से। अभिक्रमित अनुदेशन का जन्म किससे माना जाता है? ये थ्योरी है आपकी जो चारों दी हुई है, ठीक है ना।
आपने आंसर सेलेक्ट कर लिया होगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ऑपरेंट कंडीशनिंग से अभिक्रमित अनुदेशन का जन्म माना जाता है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं। याद करने का सबसे अच्छा तरीका है, याद करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? रटना, समझना, जोर जोर से पढ़ना या लिख कर याद करना। सबसे अच्छा तरीका क्या होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी ये बन रहा है आपका। तो देखिए सबसे अच्छा तरीका होता है समझना, ठीक है ना। यदि आप किसी चीज़ को समझ लेते हैं तो ना आपको रटने की ज़रूरत पड़ती है और ना ही लिख कर याद करने की, आप उसको आराम से वहाँ पे एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं यदि आपने उस चीज़ को समझा है। अगला क्वेश्चन, आपकी कक्षा में एक बुद्धिमान छात्र है जो आपके समक्ष सदैव अपने ज्ञान का प्रदर्शन करता है, आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे? यानी एक बुद्धिमान छात्र है और जो हमेशा अपना ज्ञान का प्रदर्शन करता है कि उसे नॉलेज ज़्यादा है, जो भी आप पूछते हैं उसका आंसर वो जल्दी देता है, आपसे पहले बता देता है। उसे उसकी रुचि के कुछ कार्य दे देंगे, उसे कुछ ऐसे कार्य दे देंगे जो वह कर ना सके, या उसे डांट कर बैठा देंगे, या उसे कक्षा का नेतृत्व करने को देंगे। राइट आंसर जल्दी सेलेक्ट करिए, क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, उसे उसकी रुचि के कुछ कार्य दे देंगे, ठीक है ना। क्योंकि अगर बच्चा होशियार है तो कभी उसे दबाना नहीं चाहिए, उसे डांटना नहीं चाहिए, ठीक है ना, उसका आदर सम्मान करना चाहिए। तो वहाँ पे हम उसके रुचि के कुछ कार्य दे देंगे। करके सीखने का सिद्धांत उपयोगी है क्यों? करके सीखने का सिद्धांत क्यों उपयोगी है? प्रत्यक्ष अनुभव होता है, बालक सक्रिय क्रियाशील रहता है, ज्ञान अधिक समय तक स्थायी रहता है, या ज्ञान व्यवहारिक होता है? करके सीखने का सिद्धांत ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए जब कोई चीज़ हम करके सीखते हैं, ठीक है ना, उसको करते हैं और फिर सीखते हैं, तो उसका जो ज्ञान होता है अधिक समय तक स्थायी रहता है, ठीक है ना, बहुत लॉन्ग टाइम तक वो हमें ध्यान रहता है क्योंकि वो हमने किया हुआ होता है। यदि आपको कोई बुरी आदत है जिसे आप चाहते हैं कि छात्र अनुकरण ना करे तो आप क्या करना पसंद करेंगे? यदि आपको कोई बुरी आदत है, आप टीचर हैं और फिर चाहते हैं कि छात्र उसका अनुकरण ना करे, तो आप क्या करेंगे? उस आदत को छोड़ देंगे या उसका प्रयोग छात्रों के सामने नहीं करेंगे, छात्रों के वो अपने व्यवहार में तुलना करना पसंद नहीं करेंगे, या अपनी आदत बनाए रखेंगे। ऑप्शन आपके सामने है, इसका आंसर सेलेक्ट करके आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा उस आदत को छोड़ देंगे, क्योंकि आदत अगर एक बार पड़ जाती है तो वो कहीं भी हो सकती है, ना तो छात्र के सामने और ना ही बाद में, ठीक है ना। तो आप क्लास में भी होंगे तो आप उस आदत को जरूर रिपीट करेंगे। तो बेस्ट ऑप्शन ये होगा कि हम उस आदत को छोड़ देंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, किस मनोविज्ञान ने अव्यक्त अधिगम का प्रत्यय दिया है? अव्यक्त अधिगम का प्रत्यय दिया है टॉलमैन ने, लेविन ने, बंडूरा ने, स्किनर ने। ऑप्शन आपके सामने है, इसका आप आंसर बताइए कि किस मनोविज्ञान ने अव्यक्त अधिगम का प्रत्यय दिया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा टॉलमैन ने, ठीक है। चिन्ह या संकेत अधिगम सिद्धांत संबंधित है। चिन्ह संकेत अधिगम सिद्धांत किससे संबंधित है? संज्ञानात्मक से, व्यवहारास्पद से, संज्ञानात्मक पूर्णकार से या प्रकारवाद से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? चिन्ह संकेत अधिगम जो है वो संज्ञानात्मक पूर्णकार से संबंधित है, ठीक है। किससे संबंधित है? संज्ञानात्मक पूर्णकार से। चलिए अब अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि अधिगम का तल रूप सिद्धांत दिया, अधिगम का तल रूप सिद्धांत किसने दिया है, आपको बताना है यहाँ पे। तो देखिए अधिगम का तल रूप सिद्धांत जो है, जल्दी से जो ऑप्शन है आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका लेविन ने। किसने दिया? लेविन ने दिया है अधिगम का तल रूप सिद्धांत। थॉर्नडाइक ने दिया। थॉर्नडाइक ने क्या दिया है? प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम या सभी। राइट आंसर क्या होगा? आंसर सेलेक्ट कर लीजिए, बहुत ही आसान है लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट है। तो थॉर्नडाइक ने ये सभी नियम दिए थे, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और प्रभाव का नियम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि अधिगम मनोविज्ञान के जनक हैं। अधिगम मनोविज्ञान के जनक कौन है? वाटसन, थॉर्नडाइक, एबिंगहास या स्किनर। तो अधिगम मनोविज्ञान के जनक कौन है? जल्दी से आंसर सेलेक्ट कर लीजिए। तो अधिगम मनोविज्ञान के जो जनक है, अधिगम यानी सीखना जो मनोविज्ञान है उसके जनक कहे जाते हैं एबिंगहास। और वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है, ठीक है ना। तो एबिंगहास जो है वो किसके जनक है? अधिगम मनोविज्ञान के जनक हैं, ठीक है ना। चलिए हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि किस मनोविज्ञान किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री में नॉनसेंस सिलेबस की रचना की थी? नॉनसेंस सिलेबस की रचना की गई थी किस मनोवैज्ञानिक ने सीखने की सामग्री में रचना की थी? आपको उसका नाम बताना है यहाँ पे, ठीक है। यानी जेम्स ने, बुट ने, स्किनर ने या एबिंगहास ने की थी। तो देखिए नॉनसेंस सिलेबस की रचना की थी किस आ, सीखने की सामग्री में एबिंगहास ने, और इनका जनरली नाम बहुत कम आता है, इसीलिए आपने जेम्स के, बुट के बारे में, स्किनर, थॉर्नडाइक, पावलोव, कोहलर बहुत कुछ पढ़ेंगे, ठीक है ना, लेकिन फ्रॉयड के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन एबिंगहास के बारे में बहुत कम ही पढ़ने को आपको मिलेगा, ठीक है ना, क्योंकि उन्होंने नॉनसेंस सिलेबस की रचना की थी। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक कारक सीखने में बाधक है? कौन सा भौतिक कारक है जो सीखने में बाधक है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आपका बनता है। ऑप्शन आपके सामने है, शुद्ध वायु, उपयुक्त तापक्रम, उपयुक्त धूप या प्रदूषण। भौतिक कारक सीखने में बाधक बनता है। तो देखिए भौतिक कारक जो है सीखने में बाधक बनता है, राइट आंसर इसका हो जाएगा प्रदूषण, क्योंकि शुद्ध वायु सीखने में बाधक नहीं बनती बल्कि और सीखने में अच्छा लगता है जब शुद्ध वायु मिले। तापक्रम भी अच्छा होना चाहिए, ना बहुत ठंड ना बहुत गर्म, और उपयुक्त धूप भी होनी चाहिए अगर ठंड का मौसम है। यानी कि प्रदूषण जो है वो सीखने के, आ, सीखने में बाधक डालता है, ठीक है ना, भौतिक कारक के रूप में है। अन्य व्यक्तियों के जैसे हूबहू व्यवहार निम्नलिखित में से क्या है? ये क्वेश्चन फिर देखिए आ रहा है। अन्य व्यक्तियों के हूबहू व्यवहार को क्या कहते हैं? अनुकरण, अंतर्दृष्टि, प्रयत्न और भूल या अनुबंधन कहते हैं। तो आंसर आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। किसी का कॉपी करना, नकल करना यानी अनुकरण करना, ठीक है ना। अभिप्रेरणा अधिगम का है, अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा अधिगम का क्या है? मुख्य अंग है, सहायक अंग है, कोई अंग नहीं है या कार्य है अभिप्रेरणा अधिगम का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सहायक अंग है अभिप्रेरणा अधिगम का। कहीं से मोटिवेशन आपको मिले तभी आप सीखते हैं और सीखने में इंटरेस्ट भी जगता है, ठीक है। प्रेरणा का स्रोत नहीं है, प्रेरणा का स्रोत क्या नहीं है? चालक, उद्दीपक, प्रेरक या फिर भोजन। प्रेरणा का स्रोत नहीं है, अब आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा डी, भोजन जो है प्रेरणा का स्रोत नहीं है बल्कि चालक यानी ड्राइवर, उद्दीपक और प्रेरक ये सभी है जो क्या है प्रेरणा के स्रोत कहे जाते हैं। सीखने के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के मुख्य प्रतिपादक कौन है? बार बार ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्योंकि इनके नाम बहुत सारे हैं। उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के प्रतिपादक या जनक कौन है आपको यहाँ पे बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर क्या होगा, थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर या कोहलर। सीखने के उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत ये नाम है, ठीक है ना। जहाँ पे भी अनुक्रिया सिद्धांत आ जाए तो उसके प्रतिपादक हो जाएंगे थॉर्नडाइक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थॉर्नडाइक हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अब हम लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि पावलोव ने अपने अधिगम सिद्धांत को किस रूप में प्रस्तुत किया था। अब आपको बताना है कि जो पावलोव है उन्होंने अधिगम सिद्धांत को किस रूप में प्रस्तुत किया। शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, अनुबंधित प्रत्यावर्तन सिद्धांत, शास्त्रीय प्रत्यावर्तन सिद्धांत और अनुबंधित अनुबंधन सिद्धांत। तो देखिए इसका जो राइट आंसर क्या है आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। चलिए मैं बता देती हूँ, इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ए, शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत। एक चीज चलिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा क्लियर कर देती हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे एक चीज दी थी, थोड़ा सा छोटा कर लूँ, ओके। अब यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जिसमें अनुक्रिया सिद्धांत आएगा वो किसका होगा, थॉर्नडाइक का होगा। इस चीज को याद रखिएगा। अनुक्रिया सिद्धांत भले उसके आगे फिर कुछ और भी लग जाए, उद्दीपक लग जाए, ठीक है ना, जो भी लगे, यदि अनुक्रिया सिद्धांत आता है तो वो थॉर्नडाइक का होता है। कभी-कभी अनुक्रिया सिद्धांत की जगह अनुबंध सिद्धांत भी पूछ देता है, लेकिन सिर्फ उद्दीपक यदि आगे लग गया और भले अनुक्रिया की जगह अनुबंध हो जाएगा तो उद्दीपक अनुबंध सिद्धांत तब भी थॉर्नडाइक ही होंगे, ठीक है ना, अनुक्रिया या अनुबंध।
और यहाँ पर सिर्फ पावलोव का है, तो पावलोव में शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत, इनमें जनरली जो क्या होता है अनुबंध सिद्धांत ही लगता है, चाहे वो क्लासिकल हो चाहे वो शास्त्रीय हो, ठीक है ना। तो पावलोव ने शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत की रचना की थी। तो फ्रेंड्स ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके थर्ड पार्ट का है। आप इसका first and second part already upload है, यदि आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे आप वॉच कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं लिंक दे दूंगी। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूरी सीरीज चलेगी आपके, इसमें सेवन हंड्रेड क्वेश्चन है और है, सिर्फ इतने क्वेश्चन, आप कहेंगे इतने क्वेश्चन कैसे याद होंगे, तो बिल्कुल होंगे। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो रिपीट किए गए हैं और वो भी एग्जाम के बेस पे हैं कि जैसे हर ईयर कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो रिपीट होते रहते हैं, ठीक है ना। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट्स करिएगा, शेयर जरूर करिएगा वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।